Kanchenjunga express की दुर्घटना के बाद क्या कारण है इस दुर्घटना के पीछे, इस बात को लेकर सबके चर्चा है। लेकिन एक बात जो सामने आए हैं वो रेलवेज का एक डॉक्यूमेंट है, वो है टीए 912। क्या है ये टीए 912? क्यों इस टीए 912 की जिक्र किया जा रहा है जबकि हम इस एक्सीडेंट के बारे में बात कर, कर रहे हैं? ये सब समझाने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं ईस्टर्न रेलवे के चीफ पीआरओ कौशिक मित्रो। अ, सर, हमारे दर्शकों के लिए बताइए, ये टीए 912 कल से खबर में है, क्या है ये टीए 912?
TA nine one two is the authority to proceed. ये दिया जाता है कभी जब ऑटोमेटिक सिग्नलिंग सिस्टम हमारा कुछ फेलियर होता है तभी इशू किया जाता है to the driver of a train. ये स्टेशन मैनेजर इशू करता है। इसमें कोई कुछ कुछ चीज एकदम क्लियर कट गाइडलाइंस होता है जो ये जिसको फॉलो करके चलना है इनको क्या बोलते हैं ड्राइवर्स को, अगर सिग्नल का फेलियर होता है तो। तो इसमें क्लियर कट जो डायरेक्शंस है वो है ड्राइवर को नौ सौ, nine hundred, T A nine hundred twelve मिलने के बाद उनको उस सिग्नल में एक मिनट रुकना है अगर डे टाइम है, और दो रात को टाइम होगा तो दो मिनट रुकना है उस सिग्नल में। उसके बाद उनको 10 किलोमीटर पर आवर से उनको प्रोसीड करना है और सामने वाली ट्रेन से 150 मीटर्स का दूरी बनाना है। ये तीनों चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये 912 को मेंटेन करने के लिए।
और, अ, सर, अ, अगर ये माने जाते हैं कि अगर ये सारे जो, अ, आपने कंडीशंस बताए टीए 912 के, ये फॉलो होता तो ये दुर्घटना नहीं होती।
प्राइमा फेसी तो यही बोलती है जे ये अगर स्ट्रिक्टली भी ओबेड होता बाय दी गुड्स पायलट ये दुर्घटना नहीं होता। प्राइमा फेसी यही बोलते हैं।
तो हमें ये क्या कारण है इसके लिए तो रेलवेज की जो इंक्वायरी होगी उसका, अ, अ, वेट करना पड़ेगा। लेकिन एक स्पीड डिफरेंशियल हो जाता है अगर कोई एक ट्रेन धीमी गति से चल रहे हैं रिस्ट्रिक्शंस के कारण और उसके पीछे वाले ट्रेन स्पीड रिस्ट्रिक्शन को नहीं मान रहे हैं और तेजी गति से आ रहे हैं, तो ऐसे दुर्घटना हो सकती है। अनुमान लगाया जा रहा है इस वक्त कि यही हुआ है इस घट-, दुर्घटना में, लेकिन फिर भी रेलवेज की जो, अ, वार्ता है वो है कि इंक्वायरी रिपोर्ट में जांच होगी और क्या हुआ वो पता चल जाएगी। कैमरा पर्सन जी शंकर के साथ कोलकाता से Saurabh Gupta, NDTV India.